आज दे इस एपिसोड दा विशा बहुत जादा गंवीर है जिन ते सानू पहसी अनूगीกंवीर्यों होनाच यह थै। फर्बरी महीन में विच्छी तेज घर्मि पहने लग पाई है। दिने तेज गर्मि और सुइरविय ने संगनी तोँ अंत पे रही जग है। अमेरिका दे टेकसस शहर विच सर्दी दा तुफान आ गया है, अचानक ठंड पैंड लग पई, अधे मौसम कुछ पला विच ही बदल गया, उत्रा खंड दे विच बहुत वड़ी द्रास्दी वापर चुकी है, गुल मिला कि कुदरत अधे मौसम विच उथल पुथल मची हो कुदरत अधे साड़े आड़े द्वाले दे वातावर्न विच जो भी हलचल मची होई है, जो अचानक नवे नवे वरतारे होन लग पहने, इना दी सब तो वड़ी मिसाल जे लबनी होवे, ता अमेरिका दे शेहर टेकसस विच्चों मिल दी है, अमेरिका दा शेहर टेकसस वो शेहर है जिनू आम तौरते गरम शेहर मनने जानता है, इते तापमान आम तौरते 40 तो 50 डिगरी सेल्सियस दे आसपास रहे दा है, अते इनू काफी गरमी दा सामना करना पहें दा है, ओसे टेकसस शहर विच बीते दिनी सर्दी दा तुफान आ गया, ठंड दा तुफान अचानक आया, जिते रोज 40 डिग्री दे आसपास तापमान नहीं दा सी, ओसे टेकसस शहर विच कुझ ही पला विच मौसम अचानक बदल गया, पानी जमना शुरू हो गया, अथे तापमान सिफर डिग्री तोवी हेठा चला गया, यानि सब कुझ जमन लग पया, इननी जादा ठंड अचानक पैन लग पयी, ओथों दे मौसम माहरा ने इसनों विंटर स्टॉम यानि ठंड दा तुफान करार देता है, ये दे आउन दे नाल की होया, कि ओथे 2 लख 12 थामा उते बिजली गुल हो गई, हनेरा पसर गया, कई लोकां दी जान भी गई है, आते लोकां नों बिजली आते पानी दी वड़े पदर होते थोड़ हो गई, होने सिर्फ एक खबर ये नहीं, एक बहुत वड़े चितावनी हैं जो कुझ दरत ने सानू दिती है, अमेरिका जो के इसे अगाउं चितावनी दे, बिना किसे संकेत दे, अचानक मौसम बजल सकता है, ये बड़ा गंबीरता नाल सोचन वाड़ा मसला है, अमेरिका तो वापस अपने इथे, अपने देश विच, अपने पंजाब वे चाहिए, ता इथे की हो रहा है, साड़े आले दवाले वी इनी दिनी फरवरी महीने विच, जो के ठंड दा मौसम होना चाहिदा सी, ये थे तापमान इना वद गया है, कि गर्मी दाय सास होना शुरू हो गया है, दिन वेले तुपे बैठना ओखा होंदा जा रहे है, तापमान वी तो पच्ची डिगरी दे आसपास चलना शुरू हो जड़ों ठंड पूरे जोर ते होवे, जानी दिसंबर दे अखीर वेच जनवरी दे शुरू वेच, जहो जी तुपे बैठना ओखा होंदा इना दिना दुरान पहरी है, जड़ो तापमान पच्ची डिगरी दे आसपास दिन वेले होंदा है, जोने दो में चीजा इकठिया नहीं हो सागदिया, सुवेर नू तौंद आते दुपेर नू तापमान पच्ची डिगरी जानी गर्मी आते संग्णी तौंद गिल्ली तौंद इकठियां नहीं आ सागदे, और दो में चो एक चीज नहीं हो सागदी, जानता फरवरी दे इना दिना दुरान सुवेर नू विखा रही है, जिडियां आम तौरते असी सोच नहीं सागदे, क्योंकि ए जो तौंद सी इनी दिनी सुवेरे वेख रहे हैं, ए दसंबर महीं ने दी तौंद आते जो गर्मी हैं सी तो पहर वेले पच्ची डिगरी वाली वेख रहे हैं, ए गां एपरेल आते मई महीं महीं इस तो इलावा तुसे बीते दिनी खबरां विच पड़या होना कि साड़े उत्तर पारदे सूबे उत्तरा खंड विच बीते दिनी गलेशियर पिगलन करके बहुत वड़ी तबाही होई है, सैंकडे लोकां दी जान गई सी, उन एस विशे वारे माहिर दस्ते ने कि गलेश पहाडां दे उपरों अचानक टोटा बनके डिगन करके इस सारा वरतारा वाप रहा है, गलेशियर दानों सौखी पाशा विच दस्तना होवे, तब पहाडां दे उपर जो बर्फ जम्मी होंदी है, जा थोड़ी-थोड़ी करके हे ठानों केरदी रहेंदी है, उन्हों दे रहें, तएदे विच कोई हर्ज नी, पर जब में गलेशियर बहुत तेजी नाल पिगलन लग पहेंदी होज़ी यह तबाहियां होंदी हाईयां, एक खोज़ दे मताबक यह पता लगा है, कि साल 1975 तो लेके साल 2000 तक, गलेशियर जिस रफतार दे नाल पिगलन लग पहें ता ओन वाले समय विच बहुत वड़ा खत्रा पैदा हो सकता है, हडा दा, एस नाल किन्नी तबाही हो सकती है, एस दासी अंदाजा भी नहीं ला सकते, सानुए ता पता लागा कि उत्तरा खंड विच बीते दिनी एक कटना वापरी है, पर साल 2013 विच भी ठीक है हो जी कटना वापर गई है, क्योंकि पिछली वार तो कोई सबक नहीं जिख्या गया, कोई तियारी नहीं सीकीती गई, एस विचे दे माहिर कह रहे हैंने कि एस सारा वरतारा इस नों क्या जानदा है, जी एल ओएफ, यानि ग्लेशियर, लेक, अब्स्रक्शन, फ्लड्स, जो तो कुदर गई तो और ते ग्लेशियर दे रा विच रुकावटा पाई जान दियाने, जा ग्लेशियर नों कुदरती तरीके नाढ पिगलन नहीं देता जान्दा, जा तेजी नाढ पिगलन ली मजबूर कर देता जान्दा, तो एहो जहे वरतारे फिर वापर देही ने, अर्थे एवी हो सकता है कि उसे चीज़ दा एक सिटा होवे उत्रा खंड विच गलेशियर पिगलन करके जग गलेशियर दे तोदे डिगन तो बात जो हड आया एस दी चर्चा होन हो रही है पर इसनों सुदारन दे ले अगे तो रोकन दे ले जाए इस दा नुकसान कट तो कट होवे एस चीज़ नो पका करने ले हाले तक भी कोई कदम नहीं पुटे आ गया जो के करना बेहद जरूरी है इस तो इलावा तो नोई भी याद होना के बीते दिना दुरान उत्री पार दे बहुत सारे हिस्यां विच पुचार दे चटके भी आये सी बाराव फरवरी नो राती सड़ एक नौ वजे पुचार दे चटके महसूस कीते गये सी चटके भी काफी तेज तरारसन उस विले तर्तीवी हिली आते नालती नाल कुछ पलालाई लोक भी हिल गये सी सोचनली मजबूर हो गये सी के असी जिस तर्तीव ते इनना भोज पाया है वो तर्तीवी हिल सक दिये आते सानू नीद विच्चों हला के जगा के सोचनली मजबूर कर सक दिये पर गल फिर होई, अगले दिन लोकी कमा कारणा ते लग गए, अते फिर कुदरत बारे सोचना पुल गए अरो पुचाल आएँ थे बहुत सारे कारणा खास्त आपके दे हेठां वाल केनों जदो हिल देने, उनदे विच्चों इरप्शन्स हनदियाने ता पुचाल आओंद है हेठा हिल जोल हनदियां, तरती उपर भी महसूस हनदियां पर जे इस चीज नों पुचाल नों होर गंबीर तानान सोचिये समझिये ता एक चीज बहुत असानी नाल समझी जा सकती है कोई भी पांडा जिटा खाली है वो जादा हिलूगा जो बरतन जा जो पांडा पर्या होया है वो कट हिलूगा एसे तरह तर्तीदे अंदर भी बहुत सारे कुदरती पदार्थ मवजूद सी जिनावच पत्थर, मिटी, पानी, और भी बहुत सारे चीज़ा तर्तीदे गर्ब विच मवजूद ने उन पानी दी मातरा लगातार कट दी जा रही है उन एही तातीज अंदरों खोखली होंदी जाओगी अते एदे उपर मनुख लगातार भोज पौंदा जाओगा ता इने हिलना ही है इने चटके कड नहीं है अते ओही चटके पुचाल बढ़के ओंदे दिना दुरान मनुख उफ्ता नों एक बार फेर कुदर्द गुसेदाय सास करवा सकतेने इस चीज नों समझन दी लोड है कि जिन्नी तरती नों असी अंदरों खाली करांगे अते ओदे उपर बोज पामांगे ता उनना उसने हिल जुल करनी ही है इस गल नों दुनिया दा कोई वी देश हाले तक समझन ले, मननली त्यार नहीं क्योंकि सारे पासे विकास दी, इंफ्रास्ट्रक्चर दी, डेवल्पमेंट दी होड लगी हुई है हर कोई अगे तो अगे निकलन ले काड़ा है इसे चकर विच असी तरती दे उपर बोज बदा रहे हैं ते तरती नों अंदरों खोखला कर जो हौली हौली पुच्चा आड़दा कारण बन सक दी है, ओसनार किनी तबाही होगी, एवी हले किसे ने अंदाजा नहीं लाया होना, इना सारी गलंदी चर्चा एस करके नहीं किती जा रहे हैं कैसी तो अनू ड्रोना चोने हैं, जाहीं कह रहे हैं कि पवेख बड़ा खतर ओं हमेशा संकेत दिया है, एब बीते दिना दुरान जो भी होया है, टेकसस वे जो भी होया, पुचा आड़ा आया, जाफ हरवरी महिने संगनी तो अंदपई, उत्तरा खाड़ वे जो भी वापरया, एक कुदरत दे साड़े ली संकेत ने, एक कुदरत दी चितावनी हैं, जिनु समझना और मनुख दी जमेवारी है, तानु याद होना, पिछले साल करोना काल दे समय दुरान, कुदरत बहुत वदिया ते निखरी होई नजर आ रही सी, करोना काल दुरान जिन्नी देर भी सक्त लोकडाउन लगा रहा, उन्नी देर कोई कुदरती करोपी नही पर जिमें लोकडाउन चुक्या गया, जिमें मनुख ने अपनियां सरगर्मियां दुबारा शुरू कीतियां, अगे वदन दी अगे निकलन दी होड दुबारा शुरू होई, ता कुदरत एक बार फेर बदले होई रूप विच, परदूशित होई रूप विच नजर आनी जई शुरू होगे है, और उस दा नतीजा है, नुख मनुख नुख नुख नहां देण लग पाई है, इस जो भी चुदरती वर्तारे, कुदरती कुरोपियां बीते दना धुरान वापरियां ने इना भारे गंबी तानाड सोचे आवे तेह द लिए, असिद्ध्य तोरते म मनुख ही जमेवार है पर हमें लोग की कहांगे कि सारे नेच्रल कलैमिटीज है पर इदे पिछे असिद्धे तोर नाल मनुख दियां हरकता ही जमेवार ने क्योंकि जो कज़वी आपर है इदे पिछे सब तो वड़ा कारण है कलाइमेट चेंज दुनिया दे पदर उत्ते जो मौसम विच लगातार बदलाओ आ रहे है ओई ये पिछे सब्तों जादा वड़ा कारण नजर आए ते ओधे पिछे सब्तों वड़ा कारण है मनुख दियां आदतां अथे मनुख दियां हरकतां क्योंकि लगातार कारण डायकसाइड गैस वाता वरन दे वे छड़ी जा रह इस है नमियां तो नमियां गडियां अथे नमेन किसम दा तूमा एंसी कुरते वे छड़ रहे हैं जेदी रही ओही तूमान विच वद्धा कर स्टEO. ने वही तापमान विच जो वद्धा होगाए वह पहाड़ां दे ऊपर जमी बरफ अथी ग्लेशियर उना नों पगड़ सारे हैं आते ओहीं चीज पिगल के फिर हड़ बन दिये आते ओहीं चीज आके फिर मनुखदा नुकसान भी कर दिये स्कूल ना विच बच्चे वी एकल जान देने के दरख्त जमीन नू जकड के रख देने मिटी नू छेती कीते हैं रोडर नहीं दिन दे पर होन जैसी दरख्ती नी छड़े दरख्ता नू लगातार वड़े आ गया ता उना दे हीठा जो भी जमीन सी वह जदों पाणी होंदा तो नाल वह तुर दी है जदोंगाल डेवलप्मेंट विकास वड़े वड़े प्रोजेक्ट लॉन दे हंदी है ता उदे विच बहुत सारियां चीजां सोचियां जान दियां बहुत वड़ी वड़ी प्लैनिंग किती जान दियां पर एक चीज जो सब तो जरूरी है उदा जिकर तक नहीं हंदा जो एही है कि जोदोंगी किते कोई प्रोजेक्ट लगदा तो उस प्रोजेक्ट दे लगगन नाड उथों दे कुदरती नजारेयां उते अते कुदरत दे जो भी उते साधन मौजूद ने उना उपर किये सरफ होगा एदे बारे कोज नहीं सोचा जान दा उते कुदरत दा जो भी नुक्सान कीता जानता है द्रуш वड़े जानते ने द्रियामा दा मोख मोड़े जानता इपहाळ चीए दे जान दे ने इना दी बात विछ पर पाई के मए जानी किती नीच कुद पेदा हो जन्दा है इस दाही अगे जाके सिटा गंबीर रूप विच मनोख नो पुगतना पेंदा है दूर की जना इस दी बहुत वड़ी मिसाल जलंदर तों शे आरपुर नो जांदी सड़कुते ही मिल जन्दी है यह उए लाका है यह सड़क है जिदे आले दो आले हरे पर सड़कुते लंग दियां जांदियां गडियां ते स्वारियां नो एक तरह नाल संगनी छांदा अशीरवाद दिन दे सी होन उसे सड़क नो चोड़ा करन दा प्रोजेक्ट चल रहे है पोड़ बन रहे ने पर इस दुरान आले दुवाले जो संगने हरे परे द्रक्त सी इन पर होने दा जो नुकसान होना है एक और वाले सालां विच पता लगूगा तो एक गल सपश्ट है कि साड़े आले दुवाले हर पासे कुदरत दा बहुत वड़े पदर होते नुकसान कीता जा रहे है अथे एही नुकसान मनुख ने अपने पैरां होते कोहाडी मार कीता है होने इस बारे सोचन दा समय नहीं इदे बारे कुछ करन दा समय आम जनता पबलिक इस बारे बहुत कुछ कर सकती है जदो में कोई आह हो जया प्रोजेक्ट तो ड़े आले दो आले लगण दी तियारी हो रही हुंदी जाता नुन लगदा नजरोंदा है तो उसे विल चीज़ दा डटमा विरोध होना चाहिद है पारत देश वीच एक विले चिपको मुवमेंट चली सी जिते लोगी द्रक्ता नू वड़े जानतों रोकन दी द्रक्ता दे नाल चिपक जांदे सी चिमबड जांदे सी एक तरह नाल कहीं दे सी कि जे द्रक्त दी बली देनी है पहिला मनुख दी बली दे के विखाओ उसी तरह दी मुहिम अज दोबारा चलाउन दी लोड है तां जो साटे वातावर्न बचाया जा सके वातावर्न बचावांगे तांसी आप बच सकांगे ते और वाल यां पीडिया ले कुछ छड़के जा सकांगे जिते यसी आप वात दिनाल इवी जरूरी है कि जो लोग इनवायरमेंटली कम कर रहे हैं वातावर्न पक्खी वरकर आते जो लोग के सबंदी कई सालों तो कम कर दे आ रहे हैं उन्हा सपोर्ट वी जरूर करिये उन्हाद करिये ना तो तंग प्रेशान करके जिल्ला विच डखनदा कम करिए सो जरूरी हो जानता है कि टेकसस विच जो कुछ होया उत्राखंड विच जो कुछ होया पुचा आलवाले दिन असी जो कुछ मैसूस कीता आते फर्वरी महीने लगा तार पैरही गर्मी आते नालो नाल पैंदी संगनी तो अंदनों वेह के असी कुछ सबक सिख सकीए नहीं ता आउन वाले महीने दुरान एक गल पकी है कि जिन्नी गर्मी एद की पैंदी है शायद पहला इतिहास विच कदे ना पही होगे सो आओ अपने अपने कमा कारातों आपो अपने रुजेवियाचों बिजी होन विच्चों कुछ समा कड के कुदरत वारे भी सोचिये आते एस पासे ते आंदेना शुरू करिये जिकर आज दाए अपिसोड चंगा लगा था इसनों वद तो वद लोकां तक जरूर पचाओ इस संदेज सारें तक पहुंचना बहत जरूरी है कि आसी मिलकेस तरतीनों होन बचाणा है इस विशे बारे तुसी अपने विचार हमेशा दी तरा हेठा कमेंट्स देवेच जरूर दसेओ आते उनानों पड़न दी आते वेखन दी सानों उढीग रहूगे आज दाए प्रोग्राम वेखन देली बहुत बहुत तानवाद